Guys, welcome back to another video in the series of bash scripting. और जैसा कि हमने पिछले video में कहा था, इस video में हम बात करेंगे operators और डिसीजन मेकिंग के बारे में। पिछले video में हमने operators के बारे में प्रेजेंटेशन देखी थी जिसमें हमने डिस्कस किया था कि थ्योरेटिकल पार्ट क्या होता है। अब हम इसमें प्रैक्टिकल पार्ट करेंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने दो फोल्डर्स बनाए हुए हैं, एक operators नाम से और एक डिसीजन मेकिंग नाम से। तो इसे हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए पहले प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है अरिथमेटिक। मैं इसे यहाँ से अलग कर देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा स्पेस दिखे और पहचानने में आसानी हो। वेरी बेसिक प्रोग्राम, कुछ भी नहीं कर रहे हैं इसमें, सिर्फ ए की वैल्यू टेन ली है, बी की वैल्यू टेन ली है और सब यहाँ पे अरिथमेटिक जो है उसका हम ऑपरेशंस कर रहे हैं। तो चलिए इसे चला के देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे हम कहाँ पे हैं। प्रेजेंट वर्क डायरेक्टरी में देखते हैं, हम डिसीजन मेकिंग के अंदर हैं, विच इज़ परफेक्ट. अगर हम यहाँ पे एल एस करें तो हमारे सारे प्रोग्राम्स दिख जाएंगे। ओके, तो डिसीजन मेकिंग में नहीं जाना हमें, वापस चलते हैं। सी डी डॉट डॉट करके वापस गए। अब यहाँ पे एल एस करेंगे, फिर हमें जाना है सी डी operators के अंदर ज़ीरो थ्री एंटर। बस अब यहाँ पे एक बार एल एस करके देखेंगे तो आपको आपके प्रोग्राम्स दिख जाएंगे। तो मैं यहाँ पे क्लियर करता हूँ और सबसे पहला प्रोग्राम चलाता हूँ। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा एस एच, उसके बाद ज़ीरो वन अरिथमेटिक, और आपने देखा कि यहाँ पर सिंटैक्स जो है टेन और ट्वेंटी को ऐड कर रहा है यहाँ पे, तो ऐड उसने यहाँ पे थर्टी कर दिया। सब्ट्रैक्ट में उसने यहाँ पे माइनस टेन, मल्टीप्लिकेशन में उसने यहाँ पे टू हंड्रेड, डिवीजन में उसने यहाँ पे ज़ीरो दिया, मॉड्यूलस में उसने यहाँ पे टेन, और ये उसने जो भी दिया है आंसर यहाँ पे दे दिए। तो बेसिकली यहाँ पे पांच ऑपरेशन हो रहे हैं। जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है वो ये वाली है कि कई जगह यहाँ पर डबल ब्रैकेट्स का इस्तेमाल होता है जो कि हमारे नॉर्मल ब्रैकेट्स है, और कई जगह हमारे बार ब्रैकेट्स का इस्तेमाल होता है। तो इसे शायद अब डिप्रिकेट कर दिया गया है, अब आप दूसरे तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर पहले इस तरीके से भी इस्तेमाल होता था, तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्पेसेस नहीं है, तो इन सब चीज़ का ध्यान रखिएगा, अदरवाइज आपका प्रोग्राम फेल हो सकता है या फिर वियर्ड रिजल्ट्स दे सकता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो again plus minus multiplication division और मॉड्यूलस, तो इन सब का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रोग्राम की तरफ जिसका नाम है Relational Operators. तो Relational Operators में हम क्या देखते हैं, सेम वैल्यू दी हमने ए की टेन और बी की ट्वेंटी। अब हम यहाँ पे रिलेशन निकालेंगे, ठीक है। तो पहले मैं इसे क्लियर कर देता हूँ एक बार, और उसके बाद मैं यहाँ पे इसे प्रोग्राम को चलाता हूँ और फिर हम रिजल्ट्स कंटिन्यू करेंगे। तो S H zero two hyphen enter. आपने यहाँ पे देखा टेन और ट्वेल्व है, तो टेन और ट्वेंटी है, तो देखो क्या कर रहा है, A is equal to B नहीं, वो कर रहा है A is not equal to B, क्योंकि टेन और ट्वेंटी इक्वल नहीं है। तो यहाँ पे इफ और एल्स में कंफ्यूज मत होइएगा, आपको पिछले video में याद होगा कि हमने इनके बारे में डिस्कस किया था, हम सेपरेटली भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। दूसरे की तरफ बढ़ते हैं। उसने क्या देखा, यहाँ पे नॉट नॉट इक्वल टू दिखाया है, तो नॉट इक्वल टू में उसने क्या करा है, यहाँ पे चेक किया कंडीशन, अगेन आंसर वही होगा same, A is not equal to B. उसके बाद उसने एल्स लिया, यहाँ पे एल्स में उसने क्या करा, कोई ज़रूरत नहीं है इसको चेक करने की क्योंकि यहाँ पर कुछ हो भी नहीं रहा है। अब यहाँ पे एक इफ़ है, उसमें ये क्या चेक कर रहा है कि ए जो है लेस देन बी से है, तो हाँ ए लेस देन बी है, क्यों? क्योंकि टेन जो होता है वो ट्वेंटी से लेस होता है। आगे बढ़ गए हम प्रोग्राम में, इसमें ये क्या चेक कर रहा है, A is less than equal to B. Less than equal to B का मतलब है कि अगर टेन और ट्वेंटी होता तो कंडीशन डिफरेंट हो सकती थी और आंसर डिफरेंट आ सकता था आपका, लेकिन यहाँ पे A less than equal to B जो है वो यहाँ पर आया, या तो वो लेस देन है या फिर इक्वल टू है। अगर मैं यहाँ पर इसे टेन लिख दूँ यहाँ पे तो भी ये कंडीशन फुलफिल होगी। उसके बाद ये बढ़ जाता है इसके आगे, ए जो है ग्रेटर देन बी है क्या? नहीं, ए ग्रेटर देन बी नहीं है क्योंकि टेन ट्वेंटी से ग्रेटर नहीं होता, तो इसने ये वाला रिजल्ट दिया। सिमिलरली उसने यहाँ क्या दिया, A is not greater than और इक्वल टू बी, तो उसने ये वाला रिजल्ट यहाँ पर उठा के दे दिया। तो आई होप आपको ये रिलेशन वाला पार्ट समझ में आया होगा Guys। तो चलिए बढ़ते हैं आगे लॉजिकल में, ठीक है। मैं ऐसे ऐसे कर लेता हूँ। अब हम समझेंगे यहाँ पे क्या क्या हम कर रहे हैं। तो ये सबसे पहली चीज़ हम कर रहे हैं कि ए को हमने वैल्यू दी है ट्रू और बी को हमने वैल्यू दी है एक फॉल्स, ठीक है। तो ए जो है ट्रू है। अब हम इसे चला के देखते हैं। तो सबसे पहले तो मैं चेक करूँगा मैं कहाँ हूँ। वापस Bash Scripting में मेरा फोल्डर आउट हो गया था, तो ज़ीरो सी डी। अब हम जाएंगे कौन से फोल्डर में, zero four enter, not decision making, हम जाएंगे ज़ीरो थ्री में Operators में। परफेक्ट। अब मैं जाता हूँ ज़ीरो थ्री, लेकिन ये मेरे को यहाँ पे एस एच से सर्च करना होगा, ज़ीरो थ्री टैब एंटर। और आपने देखा कि यहाँ पे ए ट्रू है और बी फॉल्स है, तो ये क्या बोल रहा है, बोथ कंडीशंस आर ट्रू, यानी कि इसने क्या प्रिंट किया ये, क्योंकि ये यहाँ पर क्या कर रहा है, मैच कर रहा है। अब आप यहाँ पे देखिए कि ब्रैकेट जो है वो डिफरेंट तरीके के हैं और उसके बीच में एक स्पेस है। अब देखिए ये नया तरीका है, जनरली लोग इसे ही इस्तेमाल करते हैं। अब तो यहाँ पे मैं एंड ऑपरेटर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। एंड ऑपरेटर की खासियत क्या होती है कि दोनों कंडीशन अगर ट्रू हो तभी वो ये प्रिंट करेगा, अदरवाइज वो ये प्रिंट करेगा, ठीक है। तो दोनों कंडीशन ट्रू है मेरी, ट्रू जो ए है वो मेरा ट्रू है और बी मेरा फॉल्स है, तो कंडीशन ट्रू हो गई, इसलिए उसने यहाँ पे ये प्रिंट कर दिया, ठीक है। दूसरा में और है, और में क्या होना चाहिए, एक कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, या तो ये वाली कंडीशन फुलफिल हो, सॉरी अबाउट दैट, या फिर ये वाली कंडीशन फुलफिल हो, एक होनी चाहिए, तो इसलिए उसने प्रिंट किया at least one of them is true. और उसके बाद मेरा लास्ट क्या आया कि ए जो था इनिशियली क्या था मेरा, यहाँ पे ट्रू था, लेकिन उसने क्या करा यहाँ पे इसे फॉल्स बना दिया क्योंकि नेगेशन है, ठीक है। तो कंडीशन जो है ने फॉल्स बनाया नहीं है, वो कंडीशन चेक कर रहा है। तो यहाँ पर उसने कंडीशन जब चेक करी तो वो इसके पास नहीं गया, फॉल्स के पास, क्योंकि ये इसका नॉट है। तो ए क्या था, ट्रू, ट्रू का नॉट क्या हुआ, फॉल्स, तो false equal to equal to true होता है क्या, नहीं, तो उसने यहाँ पर डाल दिया ताकि ए वॉज इनिशियली ट्रू। तो ऐसे ये लॉजिकल ऑपरेटर फिक्स होता है हमारा। बढ़ते हैं बिटवाइज की तरफ। बिटवाइज हम लास्ट में समझेंगे, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो दिखाऊंगा आपको।
चलिए बढ़ते हैं फाइल टेस्ट की तरफ, ठीक है। तो फाइल टेस्ट में हम क्या देखेंगे, हम फाइल के जो ऑपरेशन है वो टेस्ट करेंगे यहाँ पे। तो इसे मैं क्लीन कर देता हूँ, सॉरी क्लियर से क्लीन होगा ये। उसके बाद ये क्या देख रहे हैं हम यहाँ पे, बिटवाइज एस एच करके हमारी कोई फाइल है क्या यहाँ पे, ऑलरेडी है यहाँ पे हमारी फाइल, तो हम उसे टेस्ट करेंगे कि वो प्रेजेंट है या नहीं है। तो ई से वो चेक करेगा कि फाइल है या नहीं है, एस से वो चेक करेगा कि एम्प्टी है या नहीं, आर से चेक करेगा रीड एक्सेस है या नहीं, डब्ल्यू से राइट एक्सेस चेक करेगा, एक्स से एग्जीक्यूटेबल एक्सेस जो है वो है या नहीं। ध्यान दीजिएगा हमने यहाँ पे इसका इस्तेमाल किया है क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे ये प्रिंट कराने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं इसे अकेला नहीं लिख सकता, नहीं तो मेरा प्रोग्राम गलत हो जाता है सिंटैक्टिकली, तो मेरे को इसको इन्वर्टेड कॉमा में देना पड़ता है, ठीक है, वरना आप यहाँ पे डज नॉट भी लिख सकते हैं। चलिए इस प्रोग्राम को चला के देखते हैं। सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक फाइल रखता हूँ जो इस तरह की मेरी कोई फाइल है ही नहीं यहाँ पे। अब मैं इस प्रोग्राम को चला के देखूंगा, zero five tab sorry S H zero five enter, no the file does not exist, ये सारे रिजल्ट्स आएंगे क्योंकि है ही नहीं कुछ यहाँ पे, इसने कुछ मैच ही नहीं किया, तो ये सब कुछ does not does not does not देगा। लेकिन अब यहाँ पे मेरी ऑलरेडी एक फाइल पड़ी है जिसे मैं सेव करता हूँ। आई थिंक आप इसको ऐसे भी चला सकते हैं, if I am not wrong. Let me just try this zero five, I think you not can not. Okay, let's go back to this S H. मैं इसे अगेन ऐसे ही चला देता हूँ, वैसे क्लियर कर देता हूँ। और आपने देखा यहाँ पे लिखा हुआ है येस द फाइल एग्जिस्ट, क्योंकि बिटवाइज फाइल जो है वो करंट डायरेक्टरी में एग्जिस्ट करती है, तो उसने ये प्रिंट किया। उसके बाद उसने क्या किया, फाइल देखेगा एम्प्टी है क्या, नहीं फाइल एम्प्टी नहीं है, उसने चेक करा। उसके बाद वो क्या चेक करेगा, उसके पास रीड एक्सेस है क्या, हाँ उसके पास रीड एक्सेस है, लेकिन उसके पास राइट एक्सेस है क्या, हाँ राइट एक्सेस है, पर उसके पास एग्जीक्यूटेबल एक्सेस नहीं है जो कि उसने यहाँ से चेक करा। चलिए देखते हैं इसे कैसे पता लगाते हैं। मैं इसे थोड़ा इधर की तरफ शिफ्ट कर देता हूँ, यहाँ पे एल एस हाइफन ए लिखता हूँ तो यहाँ पे मेरी सारी फाइल्स दिख जाती हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ L S hyphen A L तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रीड राइट एक्सेस क्या क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे आप सी एच मॉड करके, अगर आप सी एच मॉड करके लिखते हैं ट्रिपल सेवन और फाइल का नाम देते हैं तो आप उसको सारी एक्सेस दे सकते हैं। ये नंबर जो होते हैं एक्सेस डिफाइन करता है आपकी, तो आप देख सकते हैं, मैं नहीं दे रहा हूँ, आप अपने में एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं कि उसको एक्सेस है या नहीं एग्जीक्यूटेबल वाला। चलिए बिटवाइज समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब इसमें मैं यहाँ पे पहले से क्लीन कर देता हूँ। अब हम यहाँ पर क्या हो रहा है, काफ़ी सारे ऑपरेशंस हो रहे हैं। तो सबसे पहले हमारे पास ए सेवन है और बी जो है वो फोर है। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बिटवाइज एंड निकाल लें, bitwise or, bitwise XOR, bitwise left shift, sorry bitwise complement, मैं इसे थोड़ा नीचे कर देता हूँ, save, bitwise complement, bitwise left, ये हमने लेफ्ट शिफ्ट किया और ये राइट शिफ्ट किया, ठीक है। अब हम इसे रन कराते हैं और देखते हैं इसके रिजल्ट्स क्या आते हैं। तो एस एच लिखूंगा यहाँ पे zero four, hit tab enter.
आपने देखा बिटवाइज एंड का जो एड्रेस है ए और बी का वो फोर है, बिटवाइज और जो है वो सेवन है, बिटवाइज और जो है वो थ्री है। ठीक है, ये तीन मैं आपको डायग्रामेटिकली समझाऊंगा कि कैसे आ रहे हैं आंसर इसके। अभी हम समझ लेते हैं बिटवाइज कॉम्प्लीमेंट क्या होता है। तो बिटवाइज कॉम्प्लीमेंट जो होता है वो होता है हमारा एन, एन हमारा नंबर होता है और माइनस ब्रैकेट में एन प्लस वन। तो एन प्लस वन हमारा क्या हुआ एट, और उसके आगे माइनस लग जाता है, तो यहाँ पे माइनस एट आप देख रहे हैं। लेफ्ट शिफ्ट क्या होता है कि लेफ्ट शिफ्ट आपको बिट वाइज, बिट वाइज करना होता है। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए ए जो है उसका जो नंबर होगा आपका बाइनरी में वो क्या होगा ज़ीरो, पाँच बार ज़ीरो, उसके बाद ट्रिपल वन, उसके बाद आपने उसे एक बार लेफ्ट शिफ्ट किया तो यहाँ पे ज़ीरो आ गया, उसके बाद आपने फिर उसे लेफ्ट शिफ्ट किया तो यहाँ पे दो बार ज़ीरो आ गया। तो ये जो है इसको वो कन्वर्ट कर देगा और आंसर आपको दे देगा ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट कैसे, अगर आप यहाँ पे रखते हैं वन टू फोर एट और सिक्सटीन, तो sixteen plus eight, sixteen plus eight होता है आपका twenty four, twenty four plus four आपका ट्वेंटी एट, तो आपने उसको ट्वेंटी एट आंसर दे दिया। सिमिलरली राइट शिफ्ट होता है जो होता है वो उल्टा होता है, बस वो राइट शिफ्ट की तरफ करता है ऐसे ऐसे। आपने यहाँ पे नंबर जो दिया था उसको उसने दो बार राइट शिफ्ट किया तो उसने यहाँ पे वन प्रिंट कर दिया और यहाँ पे वन प्रिंट हो गया। चलिए अब समझते हैं हम अपने बिटवाइज की ये हमारे आंसर फोर सेवन और थ्री कैसे आ रहे हैं।
बिटवाइज में हम ये तीन ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हैं, एंड, और, और इसे हम ज़ॉर कह देते हैं। अगर आपने लॉजिकल गेट्स कभी पढ़े होंगे तो आपके लिए ये इजी होगा समझना, नहीं पढ़े तो भी कोई बात नहीं होती। तो बिटवाइज एंड ऑपरेटर और बिटवाइज और कैसे काम करता है हम इस कंडीशन के थ्रू समझते हैं। अगर ए की वैल्यू जीरो है और बी की वैल्यू भी जीरो है तो तीनों में जीरो आएगा, तीनों गेट में जीरो आएगा। अगर ए की वैल्यू जीरो है, बी की वैल्यू वन है, तो एंड यानी दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, तो यहाँ पे जीरो आएगा। और में एक कंडीशन फुलफिल हो जाए तो ट्रू हो जाता है, तो वन, यहाँ पे ट्रू वन की तरह समझ सकते हैं और जीरो फॉल्स की तरह समझ सकते हैं, और ए ज़ॉर में वन कहलाता है। सिमिलरली ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू वन है, तो ए एंड बी यानी दोनों कंडीशन फुलफिल में ही ट्रू होगा, तो which is true and one. इसमें दोनों में से कोई भी एक ट्रू होगा तो वन, और ज़ॉर में दोनों अगर वो है ट्रू है तो वो जीरो हो जाएगा। ए की वैल्यू अगर वन है, बी की वैल्यू जीरो है, तो अब इसमें क्या होता है, कंडीशन जो है दोनों में एंड में दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, तो ना तो दोनों कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही तो यहाँ जीरो आएगा। तो एंड में तभी वैल्यू वन होगी जब दोनों की वैल्यू वन होगी, और और में अगर दोनों की वैल्यू जीरो होगी तभी जीरो होगा, उसके अलावा सब जगह उसकी वैल्यू वन होगी, और इस केस में भी यही हो रहा है। और ज़ॉर में वैल्यू वन होगी, तो जीरो वन या फिर वन जीरो तभी इसकी वैल्यू वन वन आएगी। दोनों अगर वैल्यू सेम होती हैं जीरो जीरो और वन वन, तो इसकी वैल्यू जीरो और जीरो ही आएगी। So guys take a look at this diagram. जैसा कि मैंने कहा था उसने पहली वैल्यू में सेवन को कन्वर्ट किया बाइनरी वैल्यूज में और फोर को कन्वर्ट किया इस बाइनरी वैल्यू में। तो जैसा कि मैंने बोला था कि लास्ट के टू डिजिट को वो चेक करता है इस ट्रुथ टेबल के थ्रू। ये ट्रुथ टेबल है एंड का, तो वन और जीरो का आंसर जीरो होता है क्योंकि दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, और कंडीशन फुलफिल का मतलब दोनों जगह वन होना चाहिए, दोनों जगह ट्रू होना चाहिए। तो वन और वन पर ही वन आएगा, बाकी सब जगह जीरो जीरो और जीरो आएगा। तो ये वैल्यू हमारे पास आई और इस वैल्यू को अगर हम कन्वर्ट करने बैठेंगे तो बनेगा four, which is exactly what happened over here. Moving on, ये है और के बारे में। तो और का ये ट्रुथ टेबल है। और में ये होता है कि दोनों में से एक कंडीशन अगर फुलफिल हो जाए तो वन आ जाता है, अदरवाइज जीरो और जीरो पर ही जीरो आता है। तो सेवन को उसने कन्वर्ट करा अपने बाइनरी में, फोर को उसने कन्वर्ट करा अपने बाइनरी में, और यहाँ पर और लगा है तो वन और जीरो पे वन आएगा। जहां जहां वन आ गया वहां तो वन आएगा ही, जहां जीरो आया वहां जीरो आ गया। तो इसको इसके बाद यहाँ पर क्या होगा, इसको जैसे ही हम इस वैल्यू में कन्वर्ट कर पाएंगे तो ये सेवन वैल्यू में कन्वर्ट होता है बाइनरी से न्यूमेरिकल, तो आंसर सेवन होना चाहिए।
समझते हैं हम decision making part. Decision making part में सबसे पहले हमारा इफ, तो इफ में हमने बेसिकली दो वैल्यूज़ ली हुई हैं, a equal to twenty, b equal to forty. यहाँ पर हम चेक करें इक्वल है या नहीं है, यहाँ पर हम चेक करें डज नॉट इक्वल, तो हम इसे रन करके देखेंगे। पहले हम उस फोल्डर में चले जाते हैं, z equal to zero four decision making. उसके बाद मेरा first program S H zero one hyphen enter, और वो बोल रहा है a is not equal to b. तो ये वाला जो है वो प्रिंट इसलिए नहीं हुआ क्योंकि दोनों इक्वल नहीं है। अगर मैं इसे ट्वेंटी कर दूँ यहाँ पे और सेव कर दूँ और दोबारा चलाऊँ तो इक्वल टू बी आके प्रिंट हो जाएगा। And that's how it works guys. ठीक है, तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। इसे क्लियर कर देते हैं। If else की तरफ चलते हैं। बहुत ही बेसिक प्रोग्राम है। इफ देन एल्स जो इसका वो होता है, आ, क्या कहते हैं, सिंटैक्स, वो यही होता है। ठीक है, तो अब मैं इसे थोड़ा ड्रैग कर देता हूँ यहाँ पे। अब हम इसे रन करने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा S H zero two hyphen enter A is equal to B, क्योंकि वहाँ पे ट्वेंटी और ट्वेंटी इक्वल होता है। मैं इसे फोर्टी कर दूंगा तो नॉट इक्वल टू बी आएगा। तो इफ देन एल्स का इफ एल्स बेसिकली ऐसे समझा जाता है। थर्ड प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। तो थर्ड प्रोग्राम जो है हमारा वो क्या है, zero three hit enter invalid value. हमने यहाँ पे नंबर क्या लिया हुआ है, चार यानी फोर। लेकिन हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन वन और टू का ही कर रहे हैं। या तो नंबर जो है इक्वल हो वन के या नंबर जो हो इक्वल टू हो टू के। तो उसने यहाँ पे इनवैलिड वैल्यू में डाल दिया, ना तो ये वाली कंडीशन फुलफिल हो रही ना ये वाली कंडीशन फुलफिल हो रही, तो वो एल्स में चला गया। अगर मैं यहाँ पे वन वैल्यू दे देता तो ये डिफरेंट रिजल्ट देता। Let me run this again और you can see the value of n, basically the value of number. Let me write this so that you guys do not get confused. Control V, Control S, run this.
So you can see the value is one over here. तो ऐसे ही काम करता है गाइस। अगर मैं यहाँ पे इसे फोर लिख दूँ, कंट्रोल एस कराऊँ, अगेन रन कराऊँ, तो इनवैलिड वैल्यू आता है, जो कि मैंने एक बार रन करा के देखा था और आया था। तो ऐसे ही काम करता है गाइस। ओके, तो I hope you have got it. Let's move on to the fourth one. इसका नाम है if then else elif else. ठीक है, तो इसे वापस चलते हैं और अपना फोर्थ इसे मैं क्लीन कर देता हूँ ताकि आपको बेटर दिखे। Zero four hit not sorry S H zero four hit tab enter. ठीक है, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, देखिए जैसे प्रोग्राम में लिखा if then elif then else, तो वो यहाँ पे क्या कर रहा है, उसने एक टोटल करके एक वेरिएबल लिया हुआ है जिसके अंदर थाउजेंड एक वैल्यू दी हुई है और वो उसे कंपेयर करा रहा है इक्वल से। अगर वो इक्वल है तो वो ये प्रिंट कर देगा। अगर मैं इसे वन थाउजेंड की जगह टेन थाउजेंड कर दूँ तो देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। उसने लिखा total is greater than one thousand, यानी टोटल जो है वन थाउजेंड से सॉरी ग्रेटर है। लेकिन अगर अभी मैं इस वैल्यू को नाइन नाइन्टी नाइन कर दूँ तो वैल्यू कम है उससे, तो रिजल्ट क्या है, total is less than one thousand. तो देखा आपने if then elif then else का ladder है बेसिकली ये। तो ऐसे ही काम करता है। हो सकता है अभी आपको ये समझ में ना आ रही हो चीज़ें, तो आप प्रोग्राम को पॉज कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए, प्रोग्राम लिखिए खुद से और अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए। बहुत ही बेसिक है, आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी। और बढ़ते हैं आज हम लास्ट केस पे, विच इज़ स्विच केस. वापस चलते हैं। स्विच केस भी एक डिसीजन मेकिंग की तरह काम आता है, ये थोड़ा डिफरेंट होता है औरों से। स्विच केस में हम क्या करते हैं, इनका इसका सिंटैक्स हम पहले ही देख चुके हैं। तो मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल लिया हुआ है डॉग्स, उसके अंदर मैंने एक हस्की लिया हुआ है। यहाँ पे मैंने तीन वैल्यूज़ दी हैं केस में। तो केस का जो स्टार्ट होता है वो ऐसे होता है और वो डॉग्स यहाँ पे एक्सेप्ट करेगा वैल्यू। तो ये डॉग्स वैल्यू उठ के आएगी हस्की यहाँ से इसके अंदर, और जो भी केस मैच होगा वो आगे का उसका प्रिंट कर देगा। मैंने यहाँ पे हस्की लिखा हुआ है तो ये थर्ड वैल्यू प्रिंट कर देगा। ठीक है, अब इसे एक बार चला के देख लेते हैं। Let's do this. Syntax का ध्यान रखिएगा, स्पेसेस का ध्यान रखिएगा, अदरवाइज चीज़ें नहीं चलती हैं। Zero five, hold on, zero five, hit tab, enter, और आपने देखा found in very cold places. अगर मैं यहाँ से हस्की से हटा के यहाँ पर लिख दूँ इंडी और इसे सेव कर दूँ और चला के देखूँ तो यहाँ पे आएगा found in moderate temperature places, which is kind of India and other places. Okay, तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी गाइज। मैंने आज Operators के बारे में एग्जाम्पल लिया है और डिसीजन मेकिंग के बारे में if then else, if else के बारे में एग्जाम्पल लिया है, और ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। तो अगर आपको कोई भी इशू है तो feel free to comment below और हम उसे एड्रेस करेंगे। So thanks guys and I will see you in the next video.